Solar panels की इतनी सारी कंपनी मार्केट में आ चुकी है कि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है लोगों के लिए ये डिसाइड करना कि किस कंपनी के solar panels ले। और solar panels लेना भी हमारी मजबूरी बन गई है। कुछ लोग अपना बिजली का बिल कम करने के लिए लेना चाहते हैं तो कुछ लोग बेचारे ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर साइक्लोन्स आते रहते हैं, तूफान आते रहते हैं और काफ़ी दिनों के लिए उनके एरिया में आसपास लाइट अवेलेबल नहीं होती। और क्योंकि हमारे आसपास आजकल सारा काम डिजिटल तरीके से हो रहा है, मोबाइल्स की वजह से हो रहा है, लैपटॉप्स की वजह से हो रहा है, तो बिजली काफ़ी इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए। तो solar panels इसलिए हमारी मजबूरी भी बन गए हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको top solar panels बताऊंगा जो मार्केट में अवेलेबल हैं, डिफरेंट टाइप्स के, कौन-कौन सी कंपनियां उनको बनाती हैं, उनका प्राइस कितना रहता है और आपको आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा चूज़ करना चाहिए, ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर मैं solar panel के टाइप्स की बात करूं तो प्राइमरीली तीन टाइप के solar panels होते हैं, poly solar panels, mono solar panels और thin film solar panels. Thin film को फिलहाल साइड में रख देते हैं, उसका रीज़न ये है क्योंकि थिन फिल्म वाले जो solar panels होते हैं वो काफ़ी कम एफिशिएंट होते हैं और मार्केट में इतने अवेलेबल भी नहीं है और वो चलते भी नहीं। इंडिया में पॉली और मोनो solar panel सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं। अब इनको मैं आगे अगर डिवाइड करता हूँ तो मोनो solar panels के भी काफ़ी डिफरेंट टाइप्स मार्केट में आने लगे हैं। मोनो पर्क solar panels आते थे, फिर हाफ कट पैनल्स आने लगे, फिर बाईफेशियल पैनल्स आने लगे। तो ये सारे डिफरेंट टाइप्स के solar panels समझते हैं। पॉली क्रिस्टलीन solar panels की अगर मैं बात करूँ, अगर आपको आइडेंटिफाई करना है कि कैसे solar panels होते हैं ये, तो एक solar panel काफ़ी छोटे-छोटे सेल से मिलकर बना होता है। इनका जो सेल होता है वो ब्लू कलर का सेल आपको देखने को मिलेगा और स्क्वायर शेप में वो सेल होता है। इनकी अगर मैं एडवांटेज की बात करूं तो इनकी एक ही एडवांटेज है कि जितने भी डिफरेंट टाइप के solar panels होते हैं उनमें सबसे सस्ते आपको पॉली solar panels पड़ेंगे। अब इसके ड्रॉबैक की बात कर लेते हैं, ये इतने सस्ते क्यों पड़ते हैं? तो इसका रीज़न ये है कि दूसरे solar panels के मुकाबले ये थोड़े कम एफिशिएंट होते हैं करंट जनरेट करने में। यानी कि अगर आप दूसरे mono, mono PERC, half cut, bifacial ये सारे solar panels लेने जाएंगे तो ये काफ़ी अच्छा करंट जनरेट कर लेते हैं, लेकिन पॉली solar panels थोड़ा कम करंट जनरेट करते हैं। अब ऐसे में क्या होता है, मान लीजिए आपके घर की एक रिक्वायरमेंट है और आप पॉली solar panels लगवाना चाहते हैं उस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, तो आपको ज़्यादा solar panels लगवाने पड़ेंगे। ज़्यादा solar panels का मतलब है आपको ज़्यादा एरिया लेना पड़ेगा, ज़्यादा एरिया की आपकी रिक्वायरमेंट होगी उन solar panels को लगाने के लिए। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि जो पॉली solar panels होते हैं वो समय के साथ साथ उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो थोड़ी कम हो जाती है, ज़्यादा वो इतने बढ़िया नहीं होते दूसरे टाइप के solar panels के मुकाबले। वैसे solar panels पे मैं आपको बता दूं 25-25 साल की इन पर परफॉर्मेंस वारंटी मिलती है, 25-30 साल तक ये अच्छे से करंट जनरेट करते हैं। और क्योंकि आपको पता है इंडिया की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में solar panels अभी पिछले कुछ सालों में ही आपको देखने को मिले हैं, लोग इंस्टॉल करवा रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इतने लंबे समय से लोग इस यूज़ करते आ रहे हैं, तो ये चीज़ हमें तभी पता चलेगी जब धीरे-धीरे लोग इसको यूज़ करना स्टार्ट करेंगे। आप अगर मेरे से पूछेंगे कि पॉली solar panels आपको लगवाने चाहिए या नहीं, तो मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपके पास काफ़ी अच्छा खासा एरिया है, आपको एरिया की टेंशन नहीं है, तो आप पॉली solar panels ले सकते हैं क्योंकि ये आपको काफ़ी सस्ते पड़ेंगे।
कौन कौन सी कंपनी मार्केट में अवेलेबल है, तो कंपनियों के नाम इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। Luminous, Adani, Loom solar, Microtek, Renewsys, Jackson, Smarton, UTL, Waaree, Vikram और एमवी। ये काफ़ी सारी कंपनी हैं जिनके पॉली solar panels आपको इजीली मिल जाएंगे। इनके अलावा भी दूसरी कंपनी है, लेकिन वो थोड़ी आप कह सकते हैं कि फॉरेन कंपनी है, इंडिया में उनके solar panels इतने बढ़िया, इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, या फिर छोटी कंपनी है, या फिर चाइनीज़ कंपनी आप कह सकते हैं। ये मैंने आपको कुछ पॉपुलर कंपनीज़ के नाम बताए हैं, इनके अलावा भी दूसरे आपको मिल जाएंगे। प्राइस अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं मैंने आपको बताया दूसरे solar panel के मुकाबले थोड़े सस्ते होते हैं। प्राइस मैं आपको इसलिए नहीं बता पाऊंगा क्योंकि प्राइस की जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। जो solar panel होते हैं वो 30-40 वॉट से लेकर 300 350 वॉट तक के solar panel होते हैं। तो जितने वॉटेज का आप लेंगे उस हिसाब से प्राइस कम ज़्यादा हो जाता है। इसके बाद ये भी डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट में ख़रीद रहे हैं, भारत के किस स्टेट में आप रहते हैं और कहाँ से ख़रीद रहे हैं। ऑनलाइन भी आपको प्राइस थोड़ा कम पड़ सकता है, ज़्यादा पड़ सकता है, या फिर आप ऑफलाइन ख़रीदना चाह रहे हैं किसी डीलर डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से तो भी आपको प्राइस थोड़ा कम ज़्यादा पड़ सकता है। मैं आपके लिए एक ऑप्शन आपको बता देता हूँ। मेरा जो ये चैनल है, आपको पता है कि ये चैनल हमारा तीन से चार साल पुराना हो चुका है और हम सोलर से रिलेटेड काफ़ी सारी Videos बनाते रहते हैं। तो क्योंकि मैं एक सोलर इन्फ्लुएंसर हूं तो मैं काफ़ी सारे डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर के कॉन्टैक्ट में रहता हूं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक लिंक प्रोवाइड करता हूं एक फॉर्म का। आपको उस लिंक को क्लिक करना है, आपके सामने एक फॉर्म खुलकर आएगा। उस फॉर्म में आपको कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि आपका नाम, आपका फ़ोन नंबर, किस स्टेट में आप रहते हैं और क्या सोलर प्रोडक्ट आप खरीदना चाहते हैं, solar panel, इन्वर्टर, बैटरी या और कोई सोलर सर्विसेज। आप बस इस फॉर्म को फिल करके सबमिट कर दीजिए और उसके बाद मेरी टीम कांटेक्ट करेगी आपको। आपके लिए अगर कोई सॉल्यूशन हमारे पास है, जो भी प्रोडक्ट आप लेना चाह रहे हैं अगर वो कम प्राइस में हमारे पास मिल सकता है तो हम आपको वो प्राइस बता देंगे। अगर आपको लगता है कि हम कम प्राइस में दे रहे हैं तो आप हमसे परचेज कर सकते हैं, वरना आप ऑनलाइन या ऑफलाइन जहाँ से परचेज करना चाहें वहाँ से कर सकते हैं। इससे एक बेनिफिट ये हो जाएगा कि आपको एक प्राइस का आइडिया मिल जाएगा कि ये प्रोडक्ट कितने प्राइस तक में मार्केट में अवेलेबल है। नेक्स्ट टाइप के जो solar panels होते हैं वो होते हैं मोनो solar panels. इनको अगर आप आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो इनका जो सोलर सेल है वो ब्लैक कलर का होता है और पुराना जो इनका डिज़ाइन होता था वो डायमंड कट शेप में होता था, लेकिन आजकल जो मॉडर्न पैनल्स आ रहे हैं मोनो टेक्नोलॉजी वाले, मोनो सेल्स वाले, उनमें आपको स्क्वायर शेप ही देखने को मिल जाता है। तो आप कह सकते हैं कि इनके ब्लैक कलर से ही आप इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इनकी अगर मैं एडवांटेज की बात करूं तो पॉली solar panel जो अभी मैंने अभी आपको बताए थे पीछे, उनके मुकाबले ये थोड़े ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, थोड़ा अच्छा करंट जनरेट कर लेते हैं। अब क्योंकि ये उनसे ज़्यादा करंट जनरेट करते हैं तो जो आपके घर की रिक्वायरमेंट है उसके लिए आपको थोड़े कम मोनो पैनल्स इंस्टॉल करवाने पड़ेंगे पॉली के मुकाबले। लेकिन अगर ड्रॉबैक की बात करूं तो जो इससे भी बढ़िया क्वालिटी वाले solar panels मार्केट में अवेलेबल हैं उनके मुकाबले थोड़ा कम करंट जनरेट करते हैं। जो आगे solar panels मैं आपको दिखाऊंगा डिफरेंट टाइप के, वो इनसे ज़्यादा करंट जनरेट करते हैं। अब कौन कौन सी कंपनी मोनो solar panels बनाती है तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, पहले सारी ही कंपनी लगभग मोनो solar panels बनाती थी, लेकिन इसके बाद एक नई टेक्नोलॉजी आई है मोनो पर्क टेक्नोलॉजी, जिसके बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा। तो धीरे धीरे सभी कंपनियों ने अपने जो मोनो solar panels वो बनाते थे उनको मोनो पर्क टेक्नोलॉजी पर शिफ्ट कर दिया है, जो कि बढ़िया टेक्नोलॉजी होती है, काफ़ी बढ़िया करंट जनरेट करते हैं मोनो पर्क टेक्नोलॉजी वाले solar panels. तो अब काफ़ी कम कंपनी है, या फिर मैं कहूँ ना के बराबर कंपनी है जिनके मोनो solar panels मार्केट में अवेलेबल हैं। थर्ड टाइप के solar panels होते हैं मोनो पर्क solar panels. इनको आइडेंटिफाई करने का भी यही तरीका है कि इनका जो कलर होता है सोलर सेल का वो ब्लैक होता है, क्योंकि इसमें भी मोनो सेल्स का यूज़ हुआ है। लेकिन आजकल जो मोनो पर्क टेक्नोलॉजी वाले solar panels मार्केट में अवेलेबल हैं उनमें जो डायमंड कट शेप होती है वो खत्म हो चुकी है। तो इसके जो सोलर सेल्स हैं वो भी आपको स्क्वायर शेप में ही देखने के मिलेंगे, ब्लैक कलर के। इनकी सबसे बड़ी एडवांटेज ये होती है कि ये मोनो टाइप के जो solar panels हैं इनमें मोनो पर्क टेक्नोलॉजी का यूज़ हुआ है, जिसका मतलब है कि इनकी जो करंट जनरेट करने की एफिशिएंसी है वो मोनो के मुकाबले और बढ़िया हो जाती है। इतनी बढ़िया हो जाती है कि कहा जाता है कि जो मोनो पर्क solar panels होते हैं वो लो लाइट कंडीशन जो होती है, जहाँ पर थोड़ा क्लाउडी कंडीशन होती है, सूरज नहीं निकला हुआ, वहाँ पर भी ये काफ़ी अच्छा करंट जनरेट कर लेते हैं, तो काफ़ी बढ़िया माने जाते हैं। लेकिन इनका ड्रॉबैक ये भी हो जाता है क्योंकि इनकी टेक्नोलॉजी थोड़ी बढ़िया हो गई है तो ये थोड़े से एक्सपेंसिव हो जाते हैं पॉली और मोनो के मुकाबले। लेकिन आप देखिए कि अगर आपको बढ़िया टेक्नोलॉजी मिल रही है, काफ़ी अच्छा करंट आप जनरेट कर पा रहे हैं, तो इस छोटे से ड्रॉबैक को आप इग्नोर कर सकते हैं। क्योंकि ये काफ़ी अच्छा करंट जनरेट कर पाते हैं इसलिए इनको एरिया भी काफ़ी कम लगता है। आपके घर के लोड के हिसाब से अगर आप पॉली पैनल्स लगवाएंगे तो ज़्यादा लगेंगे उसी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, लेकिन अगर आप मोनो पर्क पैनल्स लगवाएंगे तो कम solar panels आपको लगवाने पड़ेंगे। अगर आप कंपनी पूछे कि कौन कौन सी कंपनी है जो मोनो पर्क solar panels बनाती है, तो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर नाम देख सकते हैं, Vikram, Luminous, Adani, Renewsys, Loom Solar, Microtek, Jackson, UTL, Waaree और एमवी। ये कुछ कंपनियों के नाम हैं जो मोनो पर्क solar panels बनाती हैं। प्राइस की अगर मैं बात करूं तो अगेन प्राइस इसी चीज़ पर डिपेंड करता है कि किस साइज़ का आप solar panel लेने जा रहे हैं, किस स्टेट में लेने जा रहे हैं और कहां से लेने जा रहे हैं। मोनो पर्क टेक्नोलॉजी के बाद आ जाते हैं हाफ कट solar panels. इनको आइडेंटिफाई करने का तरीका यही है कि इनके जो सोलर सेल्स होते हैं वो बीच में से कटे होते हैं, यानी कि छोटी-छोटी शेप के सोलर सेल्स आपको देखने को मिलेंगे। इनकी सबसे बड़ी एडवांटेज ये होती है कि इनके जो सोलर सेल्स होते हैं वो सीरीज कनेक्शन में ना कनेक्ट होके दो डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं और पैरेलल कनेक्शन में कनेक्टेड होते हैं। तो इसमें फ़ायदा ये हो जाता है कि अगर मान लीजिए आपका जो solar panel है उसके थोड़े से एरिया पे कहीं पर शेडो पड़ रही है, मान लीजिए किसी पेड़ की शेडो पड़ रही है या कोई और चीज़ बीच में अड़ रही है उसकी शेडो पड़ रही है, तो जो दूसरे डिफरेंट टाइप के solar panels अभी मैंने आपको दिखाए थे, मोनोपर्क हो, मोनो हो या पॉली हो, अगर उनके थोड़े से एरिया पे भी शेडो पड़ रही होगी तो पूरा का पूरा पैनल करंट जनरेट नहीं करेगा। ये इनका ड्रॉबैक होता है। लेकिन हाफ कट में ऐसा नहीं है, क्योंकि इनका जो solar panel है वो दो डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड है, पैरेलल कनेक्शन से कनेक्टेड है। तो मान लीजिए अगर छोटे से एक पार्ट पर शेडो पड़ रही है तो उसका जो अदर हाफ पार्ट है solar panel का वो फिर भी करंट जनरेट करेगा, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। ये सबसे बड़ी एडवांटेज है और इसमें और भी बढ़िया बात यह हो जाती है कि काफ़ी सारे जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी वाले हाफ कट solar panels हैं डिफरेंट कंपनी की तरफ से, उनमें जो बस बार होती हैं वो थोड़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। अब आप कहेंगे बस बार क्या होती है, तो जो solar panel का एक सेल होता है उसमें आपने देखा होगा ऊपर से नीचे की तरफ एक लाइन जा रही होती है, दो तीन लाइन जा रही होती है, तो इनमें कुछ ज़्यादा लाइन्स आपको देखने को मिलती है, इन्हीं को बस बार्स बोलते हैं। तो जितनी ज़्यादा बस बार होगी उतना बढ़िया करंट वो solar panel जनरेट कर पाएगा। ये वाले solar panels मोनो पर्क के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाते हैं, क्योंकि क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल रही है आपको, ज़्यादा करंट एफिशिएंसी है, तो इस वजह से ये मोनो पर्क के मुकाबले थोड़े एक्सपेंसिव हो जाते हैं। अगर आप कंपनियों के नाम पूछें कि कौन कौन सी कंपनी बनाती हैं, तो सबसे पहले लूम सोलर कंपनी थी, जिनके मार्केट में हाफ कट solar panels काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे। लेकिन आज की डेट में अगर आप ढूँढने निकलेंगे तो लूम सोलर के अलावा आपको विक्रम, Renewsys, जैक्सन और एमवी, इन सारी कंपनियों के ही हाफ कट solar panels आपको इजीली मिल जाएंगे। लास्ट टाइप के जो solar panels अभी तक मार्केट में अवेलेबल है, अभी कोई एडवांस टेक्नोलॉजी थोड़े दिन बाद आ जाएगी तो अलग बात है, लेकिन अभी बाईफेशियल टेक्नोलॉजी वाले जो solar panels हैं वो काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ मिलते हैं और काफ़ी बढ़िया हैं। इनको आइडेंटिफाई करने का तरीका ये होता है कि जो solar panels होते हैं इनके पीछे अगर आप नॉर्मल किसी solar panel को बैक साइड से देखेंगे तो वो वाइट कलर का आपको देखने को मिलता है और उस वो ट्रांसपेरेंट नहीं होता, उसके आर पार आप नहीं देख सकते। लेकिन जो बाईफेशियल solar panels होते हैं इनकी जो बैक शीट होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है। ये इनको आइडेंटिफाई करने का तरीका है। इनके नाम से ही आपको पता चल रहा है बाईफेशियल, यानी कि दोनों तरफ से इसमें सोलर सेल का फेस होता है, दोनों तरफ से ये चार्ज हो सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। तो ये कैसे कर पाते हैं? ये इसलिए कर पाते हैं क्योंकि बैक साइड इनकी जो होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है और इसमें कहा जाता है कि जो सन की रिफ्लेक्टेड रेज होती हैं, मतलब जहां पर आपने इंस्टॉल करे हैं वहां पर सनलाइट अगर आपके बैकग्राउंड से रिफ्लेक्ट होकर इन पर पड़ेगी पीछे की तरफ से, तो वहां से भी ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, इसलिए इनको बाईफेशियल solar panels कहा जाता है। सबसे बड़ी एडवांटेज इनकी ये हो जाती है क्योंकि ये दोनों तरफ से करंट जनरेट कर रहे हैं तो इनकी एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। इनमें कहा जाता है कि अगर आपने अच्छे से इंस्टॉल किया है तो अप टू थर्टी परसेंट ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं ये बाकी solar panels के मुकाबले। अब अच्छे से इंस्टॉल करने का क्या मतलब है तो वो समझ लेते हैं। अच्छे से इंस्टॉल में इनका एक ड्रॉबैक आ जाता है, जहां पर दूसरे solar panels आप एक छोटे से स्ट्रक्चर पर इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि उस स्ट्रक्चर की हाइट ज़्यादा ना हो, एक फुट, दो फुट, तीन फुट, कितने भी साइज़ के स्ट्रक्चर पर आप इंस्टॉल कर सकते हैं। वहीं पर जो बाईफेशियल solar panels होते हैं इनकी अगर आपको प्रॉपर वर्किंग चाहिए, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि अप टू थर्टी परसेंट ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, तो अगर आपको इतनी प्रॉपर एफिशिएंसी चाहिए तो इनको आपको नौ दस फीट की हाइट के स्ट्रक्चर पर इंस्टॉल करना पड़ता है। तो अगर आप ज़्यादा हाइट के स्ट्रक्चर पर इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पर आपकी जो स्ट्रक्चर की कॉस्ट है वो ज़्यादा पड़ेगी। लेकिन एक और प्लस पॉइंट यहाँ पर आपको मिल जाता है कि अगर आप ज़्यादा ऊंचे स्ट्रक्चर पर इनको इंस्टॉल करेंगे तो नीचे का जो आपका एरिया होता है वो यूजेबल हो जाता है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं दूसरे किसी काम के लिए भी। दूसरा इनका ड्रॉबैक ये भी है कि इनका जो बैकग्राउंड है वो कहा जाता है कि व्हाइट कलर का अगर आप करते हैं तो वो ज़्यादा एफिशिएंट solar panels आपके बन जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जितना डार्क कलर होता है उतनी ज़्यादा सनलाइट को वो एब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन जितना ब्राइट कलर होता है उतनी ज़्यादा वो सनलाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। तो अगर इसका जो बैकग्राउंड है, मतलब पीछे की जो जहाँ पर आपने इंस्टॉल किया हुआ है वहाँ पर जो फर्श है मान लीजिए अगर वो वाइट पेंटेड है तो वहाँ पर सनलाइट अच्छे से रिफ्लेक्ट हो पाएंगी और ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क कर पाएंगे solar panels. अब एक ड्रॉबैक इनका एक ये हो जाता है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं, इतनी बढ़िया टेक्नोलॉजी आपको मिल रही है, तो इसलिए ये थोड़े एक्सपेंसिव हो जाते हैं। जितने भी डिफरेंट टाइप के solar panels मैंने अभी आपको बताए हैं उन सब में सबसे एक्सपेंसिव होते हैं बाईफेशियल solar panels. अब कौन-कौन सी कंपनियां इन solar panels को बनाती हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर नाम देख सकते हैं। Loom solar, Nexus, Renewsys, Adani, Vikram, Waaree, Jackson और एमवी। ये कुछ कंपनी हैं जिनके बाईफेशियल solar panels मार्केट में अवेलेबल हैं। तो आप खरीदना चाहें तो अपनी रिसर्च कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। प्राइसेस की अगेन सेम वही बात आ जाती है, किस साइज़ का आप लेना चाह रहे हैं, कहाँ पर लेना चाह रहे हैं और किससे लेना चाह रहे हैं, उससे फ़र्क पड़ता है। अगर आपको मेरे जो डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स मेरे कॉन्टैक्ट में हैं उनके प्राइसेस पता करने हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म का लिंक मिल जाएगा। फॉर्म फिल कीजिए और जो भी प्रोडक्ट आपको चाहिए उसका प्राइस हम आपको बता देंगे। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो हमारे थ्रू परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको आपके आसपास किसी नियरेस्ट डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर से बढ़िया मिल रहा है प्राइस तो वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। तो ये तो हो गए कुछ, अ, डिफरेंट टाइप्स के solar panels, किन कंपनियों की तरफ से वो मैंने आपको बता दिए। इनको खरीदते समय भी कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होते हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब मान लीजिए सबसे पहला पॉइंट यही होता है कि आपको कितने solar panels अपने घर के हिसाब से आपको इंस्टॉल करवाने चाहिए। तो उसके लिए आपको अपना लोड कैलकुलेट करना होता है, यानी कि कितना लोड आप चलाना चाहते हैं solar panel पे। अब वो कैलकुलेट करने का एक पूरा तरीका होता है, जो कि इस वीडियो में, जो आप मेरे बगल में थंबनेल देख रहे हैं, इस वीडियो में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। इसके ऊपर आई बटन पे ही आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो अगर आप चेकआउट करना चाहते हैं तो चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी डिटेल में मैंने समझाया हुआ है कैसे आप अपना लोड कैलकुलेट कीजिए और उसके हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि कितने वॉट के solar panels आपको इंस्टॉल करवाने पड़ेंगे। नेक्स्ट, इसमें आपको वारंटी देखनी होती है। अब कोई भी आप नॉर्मल प्रोडक्ट खरीदते हैं उसमें एक वारंटी आपको मिलती है, इसमें आपको डबल वारंटी मिलती है। पहली आपको मैन्युफैक्चरर वारंटी मिलती है जो कि 10 या 12 साल की होती है, हर ब्रांड की अलग अलग है, लेकिन 10 या 12 साल की स्टैंडर्ड वारंटी होती है। इसके बाद परफॉर्मेंस वारंटी होती है जो कि अगेन स्टैंडर्ड वारंटी है, 25 साल की वारंटी आपको मिलेगी। तो हमेशा ये दो वारंटी आप चेक कीजिए कि मैन्युफैक्चरर वारंटी जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो कितनी आपको मिल रही है। नेक्स्ट, इसमें आपको इन्वर्टर, पीसीयू या बैटरी, अगर आप ऑफ ग्रिड सिस्टम लगवाने की सोच रहे हैं तो उनकी क्वालिटी भी आपको ध्यान में रखनी होती है, क्योंकि solar panel अकेले करंट जनरेट नहीं कर पाते, वो तो करंट जनरेट करते हैं लेकिन उनके साथ जो दूसरे अप्लायंसेज कनेक्टेड हैं वो बढ़िया तरीके से तभी काम कर पाएंगे solar panel, जबकि उनके साथ कनेक्टेड जो अप्लायंसेज हैं या जो डिवाइसेज हैं वो अच्छे से काम करें। ऐसे में जो सोलर पीसीयू होता है या फिर मैं कहूँ सोलर इन्वर्टर होता है वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। आपने सुना होगा पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी वाले होते हैं, एमपीपीटी टेक्नोलॉजी वाले होते हैं। तो पीडब्ल्यूएम वाले थोड़े कम एफिशिएंट होते हैं, एमपीपीटी।
वाले ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, लेकिन थोड़े से एक्सपेंसिव भी होते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके solar panels जितना अच्छे से काम कर रहे हैं उसका पूरा पूरा बेनिफिट आपको मिले, तो हमेशा एमपीपीटी टेक्नोलॉजी वाले सोलर पीसीयू ही कंसीडर कीजिए। Again same thing goes with the battery. अगर आप बैटरी भी कोई बढ़िया क्वालिटी वाली ले रहे हैं, ज़्यादा लाइफ टाइम वारंटी वाली ले रहे हैं, तो ही आपको पूरा बेनिफिट इन सारी चीज़ों का मिल पाएगा। तो हमेशा solar panels के साथ साथ आप ये चीज़ें भी कंसीडर कीजिए अगर आप ऑफ ग्रिड सिस्टम इंस्टॉल करवाने की सोच रहे हैं। नेक्स्ट, इसमें आपको कुछ और कंपोनेंट्स भी ध्यान में रखने होते हैं, जैसे कि लाइटनिंग अरेस्टर। मान लीजिए आपके सोलर पैनल सिस्टम पर बिजली गिरती है ऊपर से तो पूरा सिस्टम खराब हो सकता है, तो इसलिए लाइटनिंग अरेस्टर इंस्टॉल करवाना पड़ता है। अर्थिंग करवानी पड़ती है आपको अपने घर की पूरी, जिससे कि आप चाहें कि ये पूरा जो सिस्टम है वो अच्छे तरीके से काम करे, सेफली काम करे, तो आप उसके लिए पूरा अर्थिंग सिस्टम एक करवा सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती हैं। इसके अलावा इंस्टॉल कराते समय कुछ और पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होते हैं, लाइक स्ट्रक्चर, जैसे कि बाकी दूसरे solar panels में आप नॉर्मल स्ट्रक्चर लगवा सकते हैं, जीआई स्ट्रक्चर होना चाहिए वो, लेकिन नॉर्मल हाइट का आप लगवा सकते हैं। लेकिन बाईफेशियल में आपको हाइट ज़्यादा रखनी होती है, नौ दस फीट की उस स्ट्रक्चर की हाइट होती है, तो वो आपको ध्यान में रखना होता है। एंगल आपको ध्यान में रखना होता है। तो ऐसी काफ़ी सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो इंस्टॉलेशन के टाइम पर आपको ध्यान रखनी होती है, और इन सारी चीज़ों को ध्यान में जब आप रखते हैं तब ये एक प्रॉपर सोलर पैनल सिस्टम आपका रेडी हो पाता है। तो आई होप इस छोटी सी वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि कौन से सोलर पैनल बेस्ट हैं, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कौन से लेने चाहिए। अगर कुछ क्वेश्चंस आपके अभी भी रह गए हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछिए, मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने की। बाकी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अगर आपको ऐसी Videos देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर हम सोलर और इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस से रिलेटेड काफ़ी सारी Videos बनाते रहते हैं। Thank you for watching the video. Goodbye.